मुझा विडियो मेरा नाम है रिबक्ष और आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं करने के लिए आपको सबसे पहले इस तरह से खड़े हो जाना है हम अपने राइट लेक को आगे रखना है और लेप लेक को पीछे रखेंगे और इस पोजिशन में खड़े हो जाएंगे इस तरह से एंड इस सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो हमारा पैर पीछे है लेप ल रखेंगे तो यह पैर ऐसे टिढ़ा करेंगे इस तरह से ठीक है सिर्फ लेग का देखेंगे अभी वान टू फिर से देखेंगे पैर आगे पीछे रखेंगे से राइट लेग आगे लेफ लेग पीछे पैर को उपर उठाएंगे इस तरह से थोड़ा सा जब इससे रखेंगे तो थोड़ा यहां पे मारेंगे पीछे पैर को ठीक है रखेंगे तो और यह पैर आगे जटके से मारेंगे और पैर को देखेंगे इस तरह से टिढ़ा करेंगे ऐसे सीधा नहीं उठाना है थोड़ा सा one two three four आपको सबसे पहले इस leg के moment को सीखना है और जब इससे आप complete कर लेते हैं बिल्गुल ऐसे फाश्ट करने लगते हैं इस leg के moment को तो आमको फिराना है कमर तरी कमर का क्या करता है जैसे एक पैर आगे एक पैर पीछे है कमर को ऐसे आगे लेकर जाएए पीछे आगे पीछे इस तरह से प्रैक्टिस किजिए सिर्फ कमर का जब आप ये कर पा रहें बहुत असानी से तो फिर इस पूरे step में leg के साथ कमर का करेंगे तो क्या करेंगे जैसे पैर पीछे उठाएं leg पीछे का leg उपर उठाएंगे तो कमर को फिर एक बिलकूल ऐसे पीछे जाएंगे होरे तो कमर हमारा आगे जाएनगे सबसे पहले लेग को उपर उठाएंगे कमर हमारा आगे रहेगा जैसे लेग रखेंगे हमारा आगे का पैर उपर उठेगा और कमर पीछे जाएगा बिल्कुल इस तरह से और फिर जब आगे का पैर रखेंगे तो आगे आएंगे इस पैर को उठाएंगे इस स्टेप में ध्यान रखना है कि हमारे एक पैर उपर उठेगा एक पैर नीचे रहेगा हमेशा इस तरह से और कमर आगे पीछे हमारा चलता रहे ठीक है और साथ में जो यह अपर बोड़ी है इस तरह का मुवेंट होता है हमारे अपर बोड़ी से और कमर इस तरह से आगे पीछे होगा और लेग आगे पीछे इस तरह से होता है एक पर फिर से करेंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 तो इस step को practice किजी आप लो एक बार फिर से count पर करते हैं बिल्कुल slow में और इस पुरिया step में जो हमारा hand का moment है वो आप किसी भी तरह से कर सकते हैं जैसे एक hand यहां पर रख लिजी ऐसे और एक hand ऐसे 1,2,3,4 या फिर एक hand कमर पर रखे एक hand उपर रखे 1,2,3,4 या फिर दोन इस तरह से जब आगे का पर उठाएं तो right वाला hand है आगे रहता है और जो पीछे का पर उठाएंगे तो यह hand आगे रहे है इस तरह से 1,2,3,4,5,6 7,8 1,2,3,4,5,6 तो hand का moment आप किसी भी तरह से कर सकते हैं इस वीडियो में मैंने hand के moment बहुत सारे किये हैं तो वह देखकर आप कर सकते हैं तो I hope कि आपको यह dance step समझ में आ गया होगा तो इस step को practice कीजिए क्योंकि आप जितना इस step को practice करेंगे उतना आप clearly इसे कर पाएंगे तो मैं यही बोलूँगा कि आप जितना हो सके इस step को practice कीजिए और इस तरह के और भी dance step सीखने के लिए इस channel को अभी subscribe कर के bell icon press कर लिजे तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें